हमारे देश की आबादी है 130 करोड़ और 33 करोड़ देवता है। देवघर बंद हो गया, Bihar के साढ़े चार हजार मंदिर बंद हो गया भाई, तो सब भगवान भागे चल रहे हैं का डर से कोरोना के भाई? अब तो उनको सोचे या उनको भी इलाज कराने की जरूरत है तो उनको भी इंजेक्शन इंजेक्शन दिलवाइए।
कोरोना वायरस को लेकर के Kailash Vijayvargiya जो BJP के नेता हैं, वो कह रहे थे कि हमारे देश में 33 करोड़ देवी देवता हैं, कोरोना वायरस से कुछ नहीं होगा, एक भी मृत्यु नहीं होगी, कोरोना वायरस हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता क्योंकि हमारे देश में 33 करोड़ देवी देवता हैं। हमारे साथ उदय नारायण चौधरी साहब हैं, Bihar विधानसभा के स्पीकर रह चुके हैं 10 साल, अभी महागठबंधन के नेता हैं, पहले जदयू में थे। इनसे बात करेंगे इसी मुद्दे पर जो Kailash Vijayvargiya ने कहा था कि 33 करोड़ देवी देवता हैं, कुछ नहीं होगा, जबकि Bihar को पूरी तरह लॉकडाउन कर दिया गया है, कल जनता कर्फ्यू था।
यहाँ तो भगवान भरोसे छोड़ दिया जाता है इंसान को। मंदिर में जाइए तो आप ठीक हो जाइएगा, तांत्रिक के यहाँ जाइए तो आपका रोग ठीक हो जाएगा, भभूत लगा लीजिए तो रोग ठीक हो जाएगा। अरे भाई, ओझा भगत मंदिर जो हमारे यहाँ 33 करोड़, ये जो लोग देवता हैं हमारे देश में, 33 करोड़ देवता, हमारे देश की आबादी है 130 करोड़ और 33 करोड़ देवता है। मतलब एक आदमी पर, चार आदमी पर एक देवता हमारे यहाँ है।
कभी एक आदमी पर एक भी होंगे।
हाँ, कभी एक आदमी पर एक भी होगा। जब जब तैंतीस हजार हम, हमारा 33 करोड़ आबादी था उस समय एक पर एक भी होगा। तो अब ये भगवान के ताकत कहाँ चला गया, भुला गया ये भगवान क्या कि इ, इ, हम तो जो लोग अंधविश्वासी हैं उनसे पूछना चाहते हैं कि Bihar में साढ़े चार हजार मंदिर है और उस साढ़े चारों हजार मंदिर को धार्मिक न्यास परिषद को बंद करना पड़ा। भगवान भागे चल रहे हैं क्या कोरोना से? दुर्भाग्य है भाई। यही यही है समझ की फेरा जो आज हम लोगों को समझना है कि ये मंदिर और मस्जिद से, अंधविश्वास से कुछ नहीं, मंदिर मस्जिद गिरजा ये कुछ नहीं इससे होने वाला है। ये विज्ञान का युग है, विज्ञान में ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, वैज्ञानिक तरीके से सोचना चाहिए, इंसान को इंसान समझना चाहिए, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा। लेकिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए संविधान को गौण करना चाहते हैं, भाग और भगवान के सहारे आगे करना चाहते हैं, मनुवाद को आगे लाना चाहते हैं और उस मनुवाद के सहारे यहाँ के Bahujan पर लोग शासन करना चाहते हैं। तो बहुजनों का भी आंख खुलना चाहिए, चूंकि Bahujan लोग भी कम नहीं है इसमें अंधविश्वासी। Bahujan लोग भी जिस दिन Bahujan लोग छोड़ देगा उस दिन मनुवादियों को कोई जगह नहीं मिलेगा। तो अभी जरूरत इस बात की है कि इस भ्रम को दूर करें कि मैं एक बात हम आपसे पूछना चाहते हैं, बताइए, इस तिरुपति के मंदिर में जहां हाथी उथी ले जाके लोग चढ़ाता है, और तिरुपति के मंदिर बंद कर दिया, वैष्णो देवी को बंद कर दिया, Bihar में रजरप्पा बंद हो गया, झारखंड में देवघर बंद हो गया, Bihar के साढ़े चार हजार मंदिर बंद हो गया। भाई तो सब भगवान भागे चल रहे हैं का डर से कोरोना के भाई? अब तो उनको सोचे या उनको भी इलाज कराने की जरूरत है तो उनको भी इंजेक्शन उंजेक्शन दिलवाइए, टेबलेट उबलेट दीजिए कि उनको भी सर्दी खांसी नहीं हो।
मास्क वगैरह पहनाया जाता है, कई बार एसी लगाया जाता है कि भगवान को गर्मी ना लगे, ठंड ना लगे, इसलिए गर्म कपड़े। अश्विनी चौबे ने भी हाल फिलहाल बयान दिया था, स्वास्थ्य राज्य मंत्री हैं केंद्र में, कि धूप में रहिए कोरोना वायरस खत्म हो जाएगा।
तो अश्विनी चौबे जी स्वास्थ्य मंत्री हैं, दुर्भाग्य है वो गए थे, मालूम है ना आपको, अयोध्या। तो जब बाढ़ आया, वहाँ पानी आया, तो आज तक उनका बॉडीगार्ड आया भी नहीं लौट करके, वहीं रह गया बेचारा। आइए अपने भी जान बचा के भागे, तो उस समय हनुमान जी ना बचा सके इनको, हनुमान जी तो ना बचा सके। ये अंधविश्वास है, रूढ़िवाद है। विज्ञान का युग है, विज्ञान में भरोसा कीजिए, इंसान और इंसान के जैसा इंसान को सम्मान दीजिए।
अच्छा, Bihar एक ऐसा राज्य है जहां मृत्यु होने के बाद पता चलता है कि उसे कोरोना था, कोरोना से वो संक्रमित था। बाकी राज्यों में और दूसरे देशों की बात करें तो पहले पता चलता है कि वो संक्रमित है, फिर उसके बाद इलाज होता है, उसकी उसका टेस्ट किया जाता है, तब पता चलता है कि उसके साथ कोरोना का मामला है। लेकिन Bihar में तो पहले मरता है और हाल मतलब आज हाँ एम्स में हुआ, और एक तो जो डेड बॉडी है उसको जलाने के लिए ले जाया गया, लकड़ियाँ रख दी गई, उसके बाद जांच के लिए डॉक्टर पहुँचे वहाँ पर।
देखिए, दुर्भाग्य है इस देश का कि आदमी को लोग जानवर समझ लेते हैं और जानवर को आदमी समझ लेते हैं। जो परिश्रम करता है दिन भर उसको खाना नहीं मिलता, जो बैठा रहता है वो खाने खाते खाते परेशान है। ये हमारे देश का हालात है और इसमें अंधविश्वास और रूढ़िवाद भयानक तौर से हमारे देश में है और हम उससे ग्रसित हैं, पूरा देश हमारा ग्रसित है। सबसे पहले जो कोरोना रोग हुआ है, जो एक महामारी के रूप में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा घोषित किया गया है, हमारा हमारे यहाँ उतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है कि अगर फैल जाएगा पूर्ण रूप से तो हम इसको कंट्रोल कर सकेंगे। बहुत ही भयावह स्थिति है हमारे राज्य की और देश की। जैसे पहले प्लेग से लोग गांव के गांव मर जाते थे, संभव है कि ये रोग अगर पूर्ण रूप से फैल गया, पांचवें स्टेज में आ गया, तो गांव के गांव लोग मर जाएंगे। लेकिन सरकार इस मामले में पूर्ण रूप से सक्षम नहीं रही, चूँकि आज तक स्वास्थ्य व्यवस्था हमारे यहाँ किया ही नहीं गया। न स्वास्थ्य है न शिक्षा है, दोनों गोल है। कहने के लिए लोग पढ़ रहे हैं, अब एक्चुअल शिक्षा तो है ही नहीं है। तो स्वास्थ्य के नाम में लोगों का मजाक उड़ाया जा रहा है। जो जिंदा है वो अपने भाग्य के से जिंदा है, अपने अपने जो माता पिता का माँ का जो दूध पिया, जो माँ बाप ने उसको खाना खिलाया, जो प्रकृति ने हवा पानी दिया उसको, उस धूप मिला, उसकी ताकत से वो जिंदा है आदमी, न कि सरकार के स्वास्थ्य व्यवस्था के कारण जिंदा है, ये जान लीजिए। और Bihar में स्वास्थ्य व्यवस्था नाम की कोई चीज़ नहीं है।
तैयारी कैसी लग रही, कुछ तैयारी है अभी?
तो भोज के दिन कोहड़ा रोपाता है, भोज के दिन कोहड़ा रोप रहे हैं ये लोग। ऐसा नहीं कि नहीं, भोज के दिन कोहड़ा रोप रहे हैं, लेकिन फलेगा अभी तुरंत नहीं ना भाई। अभी तो हमारा कहे कुछ दिन पहले ही स्वास्थ्य विभाग के मंत्री ने कहा कि पीएमसीएच हमारा वर्ल्ड क्लास का हॉस्पिटल होगा। क्या हंस रहा है वर्ल्ड क्लास के हॉस्पिटल का? जाइए तो वहाँ सिटी स्कैन होता है क्या? अल्ट्रासाउंड होता है क्या? अल्ट्रासाउंड और सिटी स्कैन कराने के लिए आपको तीन दिया तेल जल जाएगा। जरा मरीज से बात कर लीजिए तो पता चल जाएगा कि क्या दयनीय अवस्था है लोगों की, ये हालात हैं। तो चलिए अब क्या कीजिएगा, इसी में हम लोगों को रहना है। स्वास्थ्य नाम की कोई सुविधा नगण्य है, यहाँ जो होना चाहिए था वो नहीं है।
तो ये Bihar प्रदेश है जहां पहले कोरोना से जो संक्रमित व्यक्ति हैं उसकी मौत होती है, बाद में पता चलता है कि कोरोना है। Bihar सरकार की तैयारियां क्या है, इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि चमकी नामक बुखार जब फैलती है बच्चों में तो बच्चों की, कई बच्चों की सैकड़ों में संख्या होती है, जान जाती है। उत्तर प्रदेश और कहाँ कहाँ से डॉक्टर आते हैं समाज सेवा के तौर पर। हम कफील खान की बात कर रहे हैं, वो बच्चों की जान बचाते हैं। तो Bihar सरकार की स्थिति ये है और Bihar सरकार का यही विकास है जो आप देख रहे हैं। कोरोना को लेकर कोई तैयारी नहीं है, आप घर में रहिए, सुरक्षित रहिएगा। शुक्रिया पूरा वीडियो देखने के लिए। जैसा कि सर ने कहा 33 करोड़ देवी देवता क्या भाग गए हैं, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? प्रतिक्रिया अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।